अस्सलामुअलैकुम, welcome back to Maa ki Bavarchi. तो आज बनाएंगे Kheer Aur Poori। एकदम परफेक्ट चावल की खीर बनेगी और एकदम फूली फूली पूरी बनेगी। तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर लेंगे चावल, डेढ़ कप यहाँ पर चावल लूँगी मैं, और कोई से भी आप चावल ले सकते हो। यहाँ पर सोना मसूरी भी है और बासमती भी है, आपकी मर्जी है। यहाँ पर मैं सोना मसूरी की खीर बनाऊंगी, एकदम बेहतरीन बनेगी। और डेढ़ कप मैं यहाँ पर ले रही हूँ, इस तरह से डेढ़ सौ ग्राम के करीब है ये। तो चावल को धो लेंगे अच्छी तरीके से, इसको मैं ना भिगोऊंगी। अगर फ़ौरन से जल्दी से खीर खाने का मन कर रहा है, अगर आपने चावल भिगोए नहीं, उससे भी आपकी खीर बहुत अच्छी बनेगी। बस तीन चार पानी से धोएंगे और बना लेंगे। एक क्वालिटी सोना मसूरी की अच्छी है इसमें खीर बनाते वक्त मैं यह बात नोटिस कीजिएगा, नॉर्मल चावल या फिर बासमती चावल, नॉर्मल चावल जैसे सोना मसूरी चावल के बनाएंगे तो ज़्यादा गाढ़ी गाढ़ी बनेगी, थिक बनेगी, क्रीमीनेस ज़्यादा आएगी इसमें। और यहाँ पर जैसे देख सकते हो तीन चार पानी से मैंने धो लिया है और इसको आधा कप पानी में इसका अच्छे से फाइन पेस्ट बना लिया है। पौने दो लीटर के करीब दूध है यहाँ पर, Full cream Milk है, भैंस का दूध है, कोई मैं पैकेट का दूध नहीं इस्तेमाल कर रही। और यहाँ पर जैसे देख सकते हो आप दरदरा पीसा है, एकदम से फाइन पेस्ट नहीं पीसा, तो दरदरा पीसा है, चावल रहने दिया है। और इसको क्या करेंगे, एकदम गाढ़ा भी नहीं डालना आपने, थोड़ा सा इसको पोरिंग कंसिस्टेंसी का रखना है बैटर आपको। चावल का पेस्ट जो है, चावल का पेस्ट जो है थोड़ा सा पोरिंग कंसिस्टेंसी का हो, उस तरीके से रखना है। और चावल का पेस्ट डालते ही इसको फ़ौरन से आपको चलाते रहना है, वरना नीचे जाके लग जाएगा चावल, गुठलियाँ बन जाएंगी। अगर थिक पेस्ट डालोगे आप तो थोड़ा सा आधा कप पानी इसमें डालना ज़रूरी है। तो यहाँ पर जैसे देख सकते हो थोड़ा सा और मैं एक दो टेबलस्पून के करीब पानी डाल के इसको डाल दूंगी। और यहाँ पर आप Full cream Milk लेंगे तो आपको ना मिल्क मेड डालने की ज़रूरत पड़ेगी, ना आपको मावा डालने की ज़रूरत पड़ेगी, एकदम ये क्रीमी सी खीर बन जाएगी। आप इसकी जगह टूटा चावल भी इस्तेमाल कर सकते हो, जो खीर के लिए ज़्यादा मिलता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हो, बासमती भी इस्तेमाल कर सकते हो, सोना मसूरी भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, आपके ऊपर है पूरा। और यहाँ पर जैसे देख सकते हो अच्छे से इसको चावल को गलने देंगे। ये पीसने से क्या होगा कि आप चावल की खीर जब भी भिगो के भी बना रहे हो तो एक दो टेबलस्पून के करीब अच्छे से पेस्ट पीस लीजिएगा, क्योंकि जो चावल की खीर बनाते हैं तो क्या होता है अक्सर ऊपर ऊपर चावल ठहर जाते हैं, नीचे चावल ठहर जाते हैं, ऊपर दूध आ जाता है। वैसा बिल्कुल भी नहीं होगा, एकदम से एक ही तरह की कंसिस्टेंसी का अच्छे से ये खीर बनकर तैयार होगी। और जब आप चम्मच में लेंगे खाने के लिए तो दूध और चावल अलग नहीं रहेंगे, आपको अच्छे से गाढ़ी गाढ़ी खीर बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर जैसे देख सकते हो ये पक रही है खीर, तकरीबन इसको पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे। और चावल अच्छे से गल चुका है, हाथ से चेक किया था मैंने। जब भी खीर बनाए ये बात का ध्यान ज़रूर रखें, चावल गलने के बाद ही शक्कर डालिएगा, वरना शक्कर डालने के बाद चावल गलेगा नहीं, ठहर के रहेगा। इसलिए गलने के बाद ही डालिएगा। चावल पूरा कंप्लीट गल गया, उसके बाद ही शक्कर डालिएगा। शक्कर मैंने यहाँ पर डाल दी है, डेढ़ पाव के करीब शक्कर डाल दी है। इसकी जगह आप मिल्क मेड भी ऐड कर सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। और यहाँ पर जैसे देख सकते हो शक्कर खुल चुकी है। मैं इसके बाद 10-15 मिनट और पकाऊंगी, ये खीर बनकर तैयार हो जाएगी। और थोड़ा सा मैं ज़फ़रानी कलर यहाँ पर केसरी येलो कलर डाल रही हूँ। आप इसकी जगह ज़ाफ़रान के धागे जो है एक कप दूध में भिगो के रख दीजिए और वो भी डाल सकते हो, या फिर आप इस तरह से कलर भी डाल सकते हो, बिल्कुल आप पे है ये। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा बस और कलर, ताकि अच्छा सा इसका कलर आ जाए। और इसको अच्छे से धीमी आंच पर 10 से 15 मिनट पकाएंगे शक्कर डालने के बाद, क्योंकि शक्कर डालने से थोड़ी सी खीर का कंसिस्टेंसी पतली होती है, उसके बाद आपको पकाना ज़रूरी है। और इसके बाद यहाँ पर डाल देंगे Elaichi powder आधा चम्मच, क्योंकि शक्कर डालने के बाद पकाना बहुत ज़रूरी है, शक्कर का कच्चापन निकल जाएगा। और इस खीर में आप चम्मच ना छोड़ते हुए चलाइएगा, अगर आपने ज़रा सी भी चम्मच छोड़ दिया तो नीचे लग जाएगी खीर। और यहाँ पर जैसे देख सकते हो चम्मच कंटिन्यूसली चलाते रहना है। और यहाँ पर 100 ग्राम के करीब मैं बादाम और पिस्ते डाल रही हूँ। आप इसकी जगह सिर्फ बादाम भी डाल सकते हो, पिस्ते भी डाल सकते हो, आपके ऊपर है पूरा। बारीक बारीक चॉप करके डाल दीजिएगा और एकदम बेहतरीन किस्म की ये खीर जो है बनकर तैयार हो जाएगी। ठंडी होने पर और गाढ़ी होगी ये, इस तरह की कंसिस्टेंसी काफ़ी है इसके लिए। और मैं ये ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद और पाँच छः मिनट और पकाऊंगी हल्की आंच पर, और ये खीर जो है एकदम बनकर तैयार हो जाएगी। इसके साथ खाएंगे एकदम सॉफ्ट सी पूरी, तो उसी की भी तैयारी करेंगे। और यहाँ पर आखिर आखिर में जैसे देख सकते हो आप, इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको बता रही हूँ। इसको और मैं पाँच छः मिनट पकाऊंगी और साइडों से निकालते रहिएगा, एकदम मलाईदार ये खीर बनेगी। और देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी है ये, एकदम पोरिंग कंसिस्टेंसी की इस इस टाइम है। तो ठंडी होके और थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी। और एकदम इसको गर्म खाएं ठंडा खाएं आपकी मर्जी है। ये खीर बन चुकी है और दो तीन मिनट और पका लूँगी। पूरियों के लिए एक बर्तन ले लीजिएगा, उसमें डाल देंगे एक चौथाई कप पानी। पानी में डालना है एकदम सॉफ्ट सी पूरियों की बात कर रही हूँ, तो वन टीस्पून से थोड़ी सी ज़्यादा शक्कर और हाफ टी स्पून नमक, इतना ले लीजिए। और इसको शक्कर घुल जाने तक आप इसको थोड़ी देर छोड़ दीजिएगा, या फिर आप पाउडर शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बस मैंने दो तीन मिनट इसको छोड़ दिया और ये शक्कर अच्छे से घुल गई। इसके बाद डाल देंगे दो से तीन टेबलस्पून Oil. Oil डाल देंगे। Oil डालने के बाद यहाँ पर डाल देंगे Maida. Maida जो है मैं थोड़ा थोड़ा करके एक पाव इस्तेमाल कर रही हूँ। और एक पहले मैंने दो कप डाला Maida, बाद में थोड़ा सा आधा कप के करीब डाला है। तो तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से आट पानी डाल के गूंद लेंगे आटा। और आधा कप के करीब यहाँ पर मैंने Maida और ऐड कर दिया। पूरा एक पाव Maida लगा है, तो इससे अच्छी खासी आपकी पूरियाँ बनकर तैयार हो जाएंगी। और यहाँ पर एकदम सॉफ्ट सा आटा गूंदना है आपको, मुलायम सा। और आखिर में पाँच छः मिनट तो लग ही जाएंगे आपको, कम अज़ कम पाँच मिनट तो लगेंगे क्योंकि ये सॉफ्ट सा आटा गूंदना है आपको। तो आखिर में बस थोड़ा सा Oil लगा के एक डेढ़ मिनट के करीब गूंदा और ऊपर Oil लगा के ढक के रख दीजिएगा दस से पंद्रह मिनट के करीब। और ढकना ज़रूरी है वरना पपड़ी जमेगी तो आपकी पूरी फूलेगी नहीं। तो यहाँ पर जैसे देख सकते हो आखिर में बस आखिर आखिर में इसको रेस्ट करेगा आटा तो अच्छे से ये ढीला होगा, तो अच्छे से Maida जो है बेलेगा भी। तो यहाँ पर Oil लगा लिया। Oil लगाने के बाद ढक के रख देंगे 10-15 मिनट के लिए। और यहाँ पर 10 से 15 मिनट के बाद आटा जो है एकदम सॉफ्ट हो चुका है और अच्छे से और सॉफ्ट हो चुका है। गूंदने से भी अगर आप रेस्ट देते हो आटे को तो अच्छे से सॉफ्ट होता है। तो यहाँ पर इसके पेड़े बनाएंगे। एक होती है तेल वाली पूरियाँ, दूसरी होती हैं तेल से जो बेला जाता है वो होती है। गरम गरम थोड़ा सा तेल लगाया और बेला, फ़ौरन बनाती ही बेलना है और फ्राई कर देना है। और ये होती हैं थोड़ा सा Maida डस्ट करके इसको बेला जाता है, सूखी पूरियाँ हैं ये। तो यहाँ पर पेड़े बना लेंगे। छोटे बड़े आपकी मर्ज़ी है, पूरियाँ आप छोटी बनाना चाहते हैं बड़ी बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर मीठे के साथ सर्व की जा रही हैं, तो उस हिसाब से मैं ना पूरी बड़ी पूरियाँ बना रही हूँ ना बिल्कुल छोटी, मीडियम साइज़ की पूरियाँ बनाऊँगी। और यहाँ पर इतने से पेड़े बना लिए, इतने इतने साइज़ के, और हल्का सा Maida लगा के बेलेंगे। अगर आपने गूंद के रेस्ट करके रखा हुआ है आटा, अच्छे से गूंदा है तो देखिए एकदम आसानी से ये आटा पूरी जो है बिल जाएगी। और यहाँ पर जैसे देख सकते हो हल्के हाथ से, बिल्कुल हल्के हाथ से इसको बेल लेंगे। बस बिल्कुल पतली नहीं करनी आपको पूरी, थोड़ी सी हल्की सी मोटी ही रखिएगा। और यहाँ पर एक कॉटन का कपड़ा इस तरह से मैंने बिछा लिया है और इसके ऊपर मैं सारी पूरियाँ बना लूँगी। एक एक ही बार में फ्राई कर लेंगे। जितनी पूरियाँ आपको एक वक्त में चाहिए उतनी आप बेल लीजिएगा और गर्मा गर्म सर्व कीजिए, एकदम बेहतरीन किस्म की बनेंगी। एक फ़ायदा इसमें यह है कि आप बेल के फ़ौरन एक बार में ही एक दस पंद्रह पूरियाँ तल सकते हो। तो यहाँ पर जैसे देख सकते हो हल्के से बेला, हल्के हाथ से, बिल्कुल पतला पतला नहीं, अनइवन ना बेलिएगा, एक तरफ मोटी एक तरफ पतली, बराबर बेलिएगा। बराबर बेलने से ये फूलती है, एक तरफ पतली होगी तो वो फूल नहीं पाएगी, एक तरफ अच्छे से थोड़ी सी मोटी रहेगी तो उस तरफ फूलेगी, जिस तरफ पतली रहेगी उस तरफ कड़क हो जाएगी। तो उस वजह से सही पूरा एक ही तरीके का बेलिएगा। और यहाँ पर इस तरह से मैंने पूरियाँ बेल ली हैं और इसे देख सकते हो आप पूरियाँ अच्छे से बेल चुकी हैं। और यहाँ पर रख देंगे, Oil चढ़ा देंगे गर्म होने के लिए। जब तक Oil गर्म हो रहा है थोड़ा सा kheer को सर्व कर लेंगे। और यहाँ पर जैसे देख सकते हो kheer बना के आधे घंटे के करीब हो चुका है।
जैसे आप एकदम गाढ़ी हमारी खीर बनकर तैयार होगी, एकदम आप निवाला लेंगे, बाइट लेंगे तो एक अच्छी सी ये बनकर तैयार हो जाएगी। ठंडी होके और भी गाढ़ी होगी, अगर फ्रिज में रखेंगे आप तो दूसरे दिन खाएँगे तो और गाढ़ी गाढ़ी खीर ये बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा पिस्तों के साथ इसको सर्व कर दूँगी, बस थोड़ी सी खूबसूरती के लिए है ये। और यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, तेल एक बार चेक कर लीजिएगा कि अच्छे से गर्म हो गया, थोड़ा सा आटा डाल के और हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे। यहाँ पर पूरी डाल दी है और इसको अच्छे से तेल ऊपर डालना ज़रूरी है पूरी के ऊपर, तभी ये पूरी फूलेगी। और यहाँ पर जैसे देख सकते हो अच्छे से एक बार फूल चुकी, उसके बाद टर्न कर लेंगे। थोड़ा सा अच्छा कलर आ गया है इसमें। इसके बाद इसको सर्व कर देंगे, एकदम गर्मा गर्म इसको सर्व करेंगे। गर्मा गर्म खाने में इसका मज़ा है। इसको सर्व कीजिएगा पूरी और खीर को, बहुत मज़े का ये कॉम्बिनेशन बनेगा, बना के ज़रूर खाइएगा। और देखिए हल्की सी एकदम फ्लफ़ी हमारी बलून टाइप में पूरी जो है बनकर तैयार हो जाएगी। इसी तरह से सारी पूरियाँ जो है फ्राई कर लेंगे। आप इसको खोल के भी देखेंगे तो अंदर तक तेल नहीं गया होगा। और यहाँ पर इसी तरह से सेम वही प्रोसेस है, बस इसको अच्छे से जैसे देख रहे हो आप ऊपर इस तरह से तेल डालना है और ये अच्छे से फूल चुकी। इसके बाद इसको टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद बस हल्का सा कलर आ गया, इसको निकाल लेंगे और ये जो है पूरी जो है बनकर तैयार हो जाएगी। इसी तरह से सारी पूरियाँ बनाने के बाद इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए। और काफ़ी सारी मैंने वीडियोस डाली हुई हैं, वो भी जाके ज़रूर देखिएगा। और kheer poori बना के ज़रूर खाइए, Rajab में तो ख़ासकर बनाई जाती है। आपको मैं चने की दाल की halwa ki puriya वो भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी लिंक, वो भी जाके ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपने नहीं देखी हो अभी तक वीडियो तो वो। तो यहाँ पर अच्छे से पूरियाँ इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और सर्व कर देंगे गर्मा गर्म। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो बना के ज़रूर खाइएगा, इस तरह से हमारे तरीके से बना के ज़रूर खाइएगा तो आपको परफेक्ट एकदम पूरी भी अच्छी सी फूली फूली बनेगी और खीर भी अच्छी बन जाएगी, एकदम सिंपल सादी चीज़ों से, एकदम घर की चीज़ों से। रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा, नाश्ते में सर्व कीजिए, वीकेंड आपका और अच्छे से गुजर जाएगा। इसके साथ आलू की सब्ज़ी भी रखिएगा और बेहतरीन किस्म का ये आपका नाश्ता बनकर तैयार होगा, या फिर आप डिनर में भी सर्व कर सकते हो इसको। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल पर नए हैं बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और किस तरह की और देखना चाहते हो वो भी ज़रूर बताइएगा। तो इसी तरह से अच्छी रेसिपीज़ के साथ मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।